नवश्कार दोस्तों, 19 अप्रेल 2020 दोपारबाद की बड़ी अपडेट है आपको बता दें मोसम विभाग की तरफ से अलार्ट जारी किया गया है जिसमें हिमाचल प्रदेश में बरबारी और दिल्ली NCR के छेतरों में भारी बारिस की चेतावनी दी गई है आपको बता दें उत्तर भारत में एक बार फिर से मोसम का मिजाज बदलता दिख रहा है एक तरह पाड़ों में भारी बारिस हो रही है तो वहीं दिल्ली NCR में बीते दो दिनों से मोसम पूरी तरह से बदला हुआ है आपको बता दें हेमाचल के लोहाई स्पीती जिले में किलों में कल बरबारी हुई यहां ताजा बरबारी हुई है वहीं उत्तर भारत के लिए मोसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया है मोसम विभाग ने कहा है कि आज रविवार को कई इलाकों में भारी बारिश और तेज हवाएं चल सकती है वहीं बीते दो दिनों से दिल्ली NCR में श्याम के वक्त मोसम पूरी तरह से बदला जा रहा है मोसम विभाग ने कहा है कि दिल्ली NCR में आज बारिस हो सकती है जानकारी के लिए बता दें बीते दो दिनों से दिल्ली NCR में शाम को बादल छा जाने के बाद बारिस हो रही है जिसकी वज़े से मोसम पूरी तरह से बदला हुआ है आपको बता दें दिल्ली कई इलाकों में तेज आंधी देखने को मिली तो वही नोईडा में भी तेज हवाओं के साथ बारिष हुई इसके लावा नोईडा से सटे गाजियाबाद में भी शाम के वक्त बारी बारिष देखने को मिली तो साथियो उत्तर भारत और दिल्ली NCR के लिए मौसम विभाग की ये बड़ी अपडेट है जिसमें मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है कि अगले दो दिनों तक भी मौसम में इसी प्रकार बदलाव आता रहेगा जिसके चलते दिल्ली NCR और उसके आसपास के छेत्रों में बारिस के साथ साथ तेज हवावई देखने को मिलेगी और तापमान में ग्रावट भी दर्ज की जाएगी तो साथ यह बड़ी अपडेट थी मौसम भाग से जुड़ी हुई इस प्रकार की तमाम अपडेट्स लगा तरा आप तक पहुंचते रहें इसके लिए चलोग सुब्सक्राइब आवश्य कर लें